केवल बांस से बना हुआ घर जिसे बांबू हाउस या बांस का घर कहते हैं यह देखने बहुत ही सांदार होता है और इसमें रहने पर यह एक वाता अनुकुलित जो है की आपको प्लेस प्रवाइड करता है तो आज इस वीडियो में हम बांबू हाउस के बारे में जानकाई लेंगे सर से और यह जो आप बांबू हाउस देख रहे हैं यह जो है की असम के नरकट द्वारा बनाया गया वहीं के कारिगर द्वारा बनाया गया है वह जो है की उत्तरप्रदेश के जौनपूर में आ करके इसको बनाए हुए हैं यह आडर पर बनाए आता है और यह अक्सर आपको टूरिस्ट प्लेस पर देखने को मिल जाता होगा जैसे कि रेश्टोर्रे हो गया या फिर घूमने का कोई प्लेस होगा जहां पर लोग रहते हैं इसमें लोगों के रुखने के लिए ध्यान करने के ल और साथी में अगर अभी तक आप हमारे चनल पर नए हैं तो चनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों तक सेर करें तो आए सुरू करते हैं यह वीडियो जानते हैं इसके बारे में कि इसमें कितना बनाने में काश आता है और कैसे काम करता है इसके क्या फायदे हैं सारी बाताइं इस वीडियो में हम जानेंगे तो आएए जानते हैं सर से गिन्हों ने इसको बनवाये हुआ है उनसे बात करते हैं इध्यान तो फार्म में बैटके ध्यान लगाते हैं रिलैक्स भी करते एंप जो देखने हैं बना हुआ एक तेमप्रेचर कंट्रोल होता है प्लस इसमें बारिस बारिस का पानी भी नहीं असकता है क्योंकि तीन लेयर होते हैं प्लास्टिक लगा होता है उपर और असाम का नरकट होता है यहां के लोकल वासनेहीं आसाम नरकट है जिसके 20 साल की वारंटी उन्होंने दे रख किया कोई भी समस्चा आती है एक से फिजिकल डेमेज अगर तूफा उगार में जाता है तो अलग बात है नहीं तो कोई दिकत होती नहीं इसमें 20 साल का सपास चलता है उसमें आप करवाते रहें टाइम टाइम से यह कहां वहीं साथे बनाने के लिए घ्रणासां साही कारीकर आते हैं और वह बनाते हैं मैं एक सिंगल पीस के लिए यातिंगल जब आकर बन वाएं तो आते हैं फिर दोक में लेके अब्लारे संबाल, ट्रक किस अंपना उप Sanyak Ch assassin autos, और 15